है। प्रकृति ही क्रियमाणानि गुणै कर्माणि सर्वशः अहंकार विमूढ़ात्मा कर्ता हम इति मन्यते। हम जब तक अपने आप को कर्ता मानेंगे तब तक भजन का परिणाम जीरो ही मिलेगा, शून्य मिलेगा, जब तक कर्ता मानेंगे। कल को एक साधक कह रहे थे कि हमसे नहीं होता, नहीं हमसे कुछ नहीं होगा, हमसे जो होता है वो भगवान ही कराते हैं। इस मार्ग में भक्ति मार्ग के पथिक जो भी हैं, फ्रॉम द डे वन, माने प्रथम दिवस से ही माला का एक माला लिए या भगवान का एक शब्द भी बोले, वो हम नहीं बोले, वो हम नहीं बोले। अतः श्री कृष्ण नामादि न भवेत ग्राह्य इंद्रियत, कह दिया गया, स्पष्ट कह दिया गया। ये इंद्रियों के द्वारा भगवान का नामादि, नामादि माने भगवान का नाम हो या अन्य भक्ति का कोई भी मार्ग ले ले, वो अपनी इंद्रियों के द्वारा नहीं, because केवल सेवन मुखे ही जीवादो, लेकिन समय का स्वयं स्फुरित, वो स्वयं स्फुरित होगा। तो इसलिए तो कौन किया? हम कहेंगे कि हम तो एकादशी को इतना माला किए थे, हम इतना परिक्रमा किए थे, हम इतना विग्रह सेवा किए थे, हम इतना कीर्तन किए थे, कौन किया? क्या नहीं, कोई नहीं किया, वो कोई नहीं किया, आप नहीं किए, वो गुरु कृष्ण ही करवाए, वो गुरु कृष्ण ने ही करवाया। कोई भी भगवान का एक शब्द भी क्यों ना उच्चारण हो, भगवान को प्रणाम करना हो, कोई संत को प्रणाम करना हो, गो गंगा गायत्री की सेवा करना हो, धाम की सेवा करना हो, कोई ये शरीर ना, ना ये कर्मेंद्रिय किया, ना ज्ञानेंद्रिय किया, ना मन बुद्धि अहंकार किया, ये तो सब हमको मचला रहे हैं, अनेक जन्मों से अनेक समय से भ्रमित कर रहे हैं। नाचाओ नाचाओ प्रभु नाचाओ से मत। हम्म। जैसे मदारी जैसे बंदरिया को नच-, नचाता है, वैसे ही वे हमको नचा रहे हैं। वो अतिशय कृपा के कारण हमारे द्वारा ऋषिकेण ऋषिकेश सेवय भक्ति रुच्यते। तो ल-, लग रहा है व्यावहारिकता में कि हम इंद्रियों के द्वारा, आ, या इस शरीर के द्वारा, आ, हम भगवान की सेवा कर रहे हैं, लेकिन हम कहें कि ये भजन कभी ना शारीरिक होता है ना मानसिक होता है। तो कहते हैं मानसिक सेवा, मानसिक सेवा भी नहीं होता है। वो हृदय से, जब हृदय का जो तार जुड़ता है तब जाके मानसिक सेवा होता है, और मानसिक सेवा होने के बाद वो शरीर में प्रकट होता है। जैसे वो ब्राह्मण खीर लगा रहा था भगवान को मानसिक सेवा में, वो हृदय उसका पवित्र था, तब जाके उसका मन पवित्र हो पाया। और हृदय जब तक पवित्र नहीं होगा, चेतना जब तक धुली, धुलिसात रहेगा, मलिन रहेगा, आ, मार्जन नहीं होगा, तब तक मन और शरीर कभी भी क्रियान्वित नहीं होंगे। तो जो क्रियान्वित हो रहे हैं, हम देख रहे हैं, तो वो वो ही करा रहे हैं, गुरु कृष्ण करवा रहे हैं।